What is up guys and welcome to your favourite channel जो है Makdimanav. एंड आज की वीडियो में हम लोग सर्वाइव करने वाले हैं minecraft hardcore, वो भी सिर्फ ocean world में, मतलब सिर्फ और सिर्फ ओशन इस वर्ल्ड में। तो सिट बैक, रिलैक्स और पूरी वीडियो को एंड तक एंजॉय करो। तो डे वन सबसे पहले हमको एक रूइन पोर्टल मिला जो कि काफी ज्यादा जरूरी होने वाला है इस सीरीज में, मतलब इन्हीं चीजों से हमको रिसोर्स मिलेंगे ज्यादातर। तो उसको मैंने फटाफट से लूट लिया एंड उसके बाद मैंने एक सर्च शुरू करी एक अच्छे से आइलैंड के लिए एंड मेरे को एक बहुत तगड़ा आइलैंड मिला जिसमें ग्रास थी जो कि काफी रेयर मान जाती है एक Ocean Only World में। तो मेरे को काफी खुश था मैं उसके लिए। तो फटाफट से मैंने उसके ऊपर जो पेड़ था उसको कट किया एंड उसके बाद मैंने उसके टूल्स बना के फटाफट से माइनिंग शुरू कर दी एंड माइनिंग में जितने भी मेरे को नेसेसरी चीजें थी वो फटाफट माइनिंग शुरू कर दी। एंड उसके बाद मेरे पास बेड नहीं था तो मैंने सोचा कि रात को भी माइनिंग कर लेता हूँ, ऊपर जाके मैं क्या ही करूंगा। तो मैंने फटाफट से माइनिंग करी। फिर डे टू में मैंने सोचा कि फटाफट से थोड़ा सा एक्सपैंड कर लेते हैं अपने एरिया को। तो जितने भी डर्ट वाला एरिया था जो ऊपर उठा हुआ था उसको मैंने माइन किया एंड उसके बाद मैंने उसको प्लेस करके अपना जो एरिया है उसको एक्सपैंड करा। एंड उसके बाद मैंने सोचा कि चलो एक अच्छा सा घर बना लेते हैं, मतलब अच्छा सा तो नहीं, मतलब स्क्वायर सा था, अजीब सा ही घर था, लेकिन मैंने सोचा कि चलो बना ही लेते हैं, रहना तो है ही कहीं ना कहीं। तो मैंने बनाया and it was okay okay, मतलब ठीक लग रहा था, स्क्वायर ही था, उसमें ज्यादा कुछ था नहीं। उसके बाद डे टू की शाम को मैंने फटाफट से माइनिंग करी एंड डे थ्री भी मेरा पूरा माइनिंग में ही गया क्योंकि मेरे को काफी ज्यादा रिसोर्सेज की जरूरत थी, मतलब कोल आयरन वगैरह की जरूरत थी। तो फटाफट से मैंने माइनिंग करी। उसी के साथ साथ मुझे एक माइन शाफ्ट भी मिली जो कि काफी ज्यादा एपिक थी, लेकिन मैंने सोचा कि यार मैं अभी रेडी नहीं उसको करने के लिए एंड मैं हो सकता है कभी भी मर जाऊं, तो मैंने सोचा कि चले जाते वापस ऊपर। तो डे फोर में मैंने एक फटाफट से ब्रिज बनाया जो कि हमारा मेन लैंड को जो माइनिंग एरिया है उससे कनेक्ट कर रहा था, मतलब ठीक ठाक सा बनाया था, नॉर्मल सा बनाया था, वैसा कुछ खास नहीं था। उसके बाद मैंने आसपास की जो मछलियां थी उन सबको मारा था क्योंकि मेरे पास खाने की बहुत ज्यादा कमी हो रही थी। उसके बाद से जितना भी आयरन था उससे मैंने जो स्वॉर्ड वगैरह है सब बनाया क्योंकि मेरे को उसकी काफी ज्यादा जरूरत थी। उसके बाद डे फाइव पे हमने जो अपना घर था उसको थ्री डी इफेक्ट दिया, मतलब उसके आसपास ऐसे वुड के प्लैंक्स लगा दिए एंड उसके बाद वो बहुत ही ज्यादा भाई घर इतना ज्यादा मतलब बहुत ही ज्यादा बेकार लग रहा था, क्या बताऊं। उसके बाद डे फाइव में ही हमने आगे उसको एक्सपेंड किया उसकी जगह को, ताकि हम उस पर थोड़े से पेड़ वेड़ उगा सके एंड थोड़ी डर्ट वर्ट लगाने के बाद मतलब एरिया ठीक सा लग रहा था और उसके ऊपर हमने फिर पेड़ वगैरह उगा दिए। उसके बाद डे सिक्स में मैंने फटाफट से माइनिंग में गया एंड धोखे में हमको डायमंड मिल गए, काफी सारे डायमंड मिल गए and I was really happy. तो मैंने सोचा कि फटाफट से ऑब्सीडियन माइन कर लेते हैं, तो मैंने फटाफट से ऑब्सीडियन माइन कर लिया जो केव में जाके। एंड उसके बाद डे सेवन पे हम फटाफट से गए नेदर के अंदर। तो नेदर में जाने के बाद भाई मैंने डिसाइड किया कि भाई यहाँ तो हमारा काम नहीं चलेगा क्योंकि वे लिटरली एक फ्लोटिंग आइलैंड पे था एंड मैं इतना रिस्क नहीं लेना चाहता। तो मैंने फटाफट से आके वापस से अपना जो क्रॉप फार्म है उसको थोड़ा अपग्रेड किया क्योंकि मेरे पास खाने की काफी कमी चल रही थी। तो मैंने फटाफट से उसको अपग्रेड किया। उसके बाद डे एट टू टेन पे मैंने फटाफट से अपना मॉब फार्म था उसको बनाने की कोशिश करी। मतलब मॉब फार्म इस वाले सीरीज में बहुत ही ज्यादा जरूरी होने वाला है क्योंकि जितनी भी सारी चीजें हैं विलेजर टाइप वगैरह वो हमको इसी से मिल सकती है। तो मैंने फटाफट से मॉब फार्म बनाया एंड लास्ट में बनाते बनाते डे टेन के एंड तक हमारा कंप्लीट हो गया था एंड हमने उसमें चेस्ट वेस्ट लगा दी थी। एक चेस्ट कम पड़ गई थी पर कोई बात नहीं, मैंने उसको ऐसे छोड़ दिया एंड हमारा mob farm was completed. Day eleven से थर्टीन हमारा सिर्फ एक ही गोल था कि हमको सारे रिसोर्सेज कलेक्ट करने हैं और अपना जो डायमंड का आर्मर है वो कंप्लीट करना है। तो जितने भी मेरे को बढ़िया बढ़िया रिसोर्स मिल रहे थे हमने सारे कलेक्ट कर लिए एंड कॉपर वगैरह भी कर लिए, पता नहीं काम क्या आएंगे पर मैंने कर लिए। एंड उसके बाद हमको काफी ज्यादा डायमंड मिला, काफी ज्यादा डायमंड मिला। I was really happy, मैंने बहुत सारा डायमंड माइन किया एंड मजा आ गया, मतलब बहुत ही ज्यादा मजा आ गया।
एंड उसके बाद घर पे आके मैंने फटाफट से अपना डायमंड आर्मर बनाया एंड मतलब भाई best of the best feeling होती है। उसके बाद डे 14 से 16 में मैंने सोचा कि फटाफट से फोर्ट्रेस ढूंढ लेते हैं, तो मैंने एक ही डायरेक्शन में डिग करना शुरू कर दिया एंड लगातार डिग करते करते मेरे को एंशिएंट डेब्रीज मिल गया, मतलब इतने ऊपर वाले लेवल पे मिलना काफी ज्यादा सही है। उसके बाद जब फोर्ट्रेस मिली तो मैंने फटाफट से जितने भी ब्लेज थे उन सबको मारने की कोशिश करी, लेकिन मेरे पास खाना बहुत कम था, लिटरली बहुत कम था। तो मैंने सोचा कि अभी के लिए वापस चलते हैं एंड थोड़ा बहुत खाना और इकट्ठा करके तब लाते हैं। फिर डे 17 में मैंने अपना कॉप फार्म को और बढ़ा दिया क्योंकि मेरे पास खाने की पूर्ति मतलब हो ही नहीं पा रही थी, लिटरली खाना हर वक्त कम पड़ रहा था, तो मैंने फटाफट से उसको बढ़ा दिया। साथ ही साथ मैंने कैरेट जो मेरे को मॉब फार्म में मिली थी उसको एक को बोन मील कर करके उसको मल्टीप्लाई करता गया एंड उसको बहुत सारी बना दिया, तो हमारा आई थिंक काम हो जाना। डे 18 और 19 में बस ट्रैवल कर रहा था, मतलब एक्सप्लोर कर रहा था एंड जो भी बोट वगैरह थी मैं समुद्र के अंदर उसको ढूँढने की कोशिश कर रहा था। बेसिकली फटाफट से मेरे को बहुत सारी बोट मिली, एक्चुअली 2-3 बोट मिल गई थी एंड उसकी लूट भी डिसेंट सी थी, मतलब ठीक ठाक थी, मतलब कह सकते हो तुम डिसेंट थी। एंड जो सेकंड वाली मेरे को बोट मिली वो बहुत ही ज्यादा बेकार लूट वाली थी, मतलब मजा ही नहीं आया, कुछ बेकार सी लूट थी। डे 20 वापस मैं अपने केव में गया एंड वहां पे मैंने सोचा कि जो ये मकड़ियां हैं इनको मार मार के इनके वेब से ही बेड बना लेता हूँ, क्योंकि वूल मिलने का तो कोई असर मेरे को मिल नहीं रहा, मतलब आसार मिल नहीं रहा। तो मैं फटाफट से जितने भी कॉब वेब थे उनको इकट्ठा किया एंड पहली बार मैं इस सीरीज में सोया डे 20 को, सोचो गाइस। डे 21 में बेसिकली मैंने अपना एरिया खाली करा क्योंकि मेरे पास इंचेंटमेंट टेबल थी, तो मैंने सोचा कि उसको रखने के लिए एक अच्छी सी जगह बना लेते हैं। तो फटाफट से मैंने एक प्लेटफॉर्म सा बनाया उसको रखने के लिए एंड वो ठीक ठाक सा लग रहा था, मतलब ज्यादा अच्छा तो लग नहीं रहा था। उसके बाद मैंने अपने जो घर के ऊपर है ना एक टेरेस बनाने की कोशिश करी, मतलब देख के, एंड ठीक ठाक लग रही है, मतलब कमेंट डाउन बिलो कैसी लग रही है। उसके बाद डे 22 में मैंने सोचा कि जो अपना मॉब फार्म है उस तक एक ब्रिज बना लिया जाए, क्योंकि लिटरली उससे पहले एक ऐसे ही नॉर्मल मैंने पाथ सा बना रखा था, वो काफी बेकार लग रहा था, तो मैंने ऐसे डीप स्लेट वगैरह को यूज करके काफी अच्छा सा ब्रिज बना दिया। एंड बाकी के दिन मैंने सिर्फ गोल्ड ट्रेडिंग करी एंड गोल्ड ट्रेडिंग में मेरे को आई ऑफ एंडर वगैरह मिल गई थी और लेदर मिल गया, तो काफी सही ट्रेडिंग थी। और उसके बाद मैंने डिसाइड किया कि चलो क्यों ना स्ट्रॉन्ग होल्ड ढूंढ लिया जाए, तो उसके लिए मैं चला गया। एंड मैं भाई क्लियरली बता रहा हूँ डे 23 में मेरे को स्ट्रॉन्ग होल्ड मिला था, लेकिन थ्रू एंडर पर्ल नहीं मिले थे मेरे को, मतलब पता चला कि इस वर्ल्ड में एंडर पर्ल से नहीं ढूंढ सकते, तो एक वेबसाइट है उसके थ्रू मेरे को स्ट्रॉन्ग होल्ड मिला था। तो मैं पहले ही क्लियर बताना चाहता हूँ कि मेरे को पर्ल्स के थ्रू नहीं मिला, ये एक वेबसाइट के थ्रू मिला है, क्योंकि ऐसे मिल नहीं पा रहा था, इसमें पर्ल्स फेंकने पे कुछ हो नहीं रहा था, तो मेरे को ऐसे करना पड़ा। तो स्ट्रॉन्ग होल्ड से वापस आते हुए डे 24 में मुझे शुगर केन मिला भाई, जो बहुत बड़ी प्रोग्रेस है, लिटरली मैं पेपर बना सकता हूँ, बुक बना सकता हूँ, तो काफी सही। उसके बाद डे 24 में जब मैं घर पहुंचा तो मैंने सोचा कि एक एएफ के प्लेटफॉर्म बना लेता हूँ अपने मॉब फार्म के ऊपर, क्योंकि मेरे पास इलाइट्रा नहीं है तो ऊपर जाना बहुत ही ज्यादा मुश्किल है। तो मैंने लेडर का इस्तेमाल करके एक बहुत बढ़िया सा एएफ के प्लेटफॉर्म बनाया एंड डे 25 और डे 26 मैंने एएफ के किया, इस उम्मीद में कि मेरे को कोई ज़ॉम्बी विलेजर मिल जाए, लेकिन वो नहीं मिला। डे 27 से 28 में दोबारा माइनिंग में गया। मेरा मेन मोटिव इस बार था कि मेरे को गोल्ड इकट्ठा करना है, क्योंकि बेसिकली गोल्ड ट्रेड करके मेरे को काफी अच्छी अच्छी चीजें मिल सकती है, जैसे लेदर वगैरह जो नॉर्मली नहीं मिल पा रही थी। तो मैंने सोचा ये कर लेते हैं एंड मेरे को डायमंड मिला तो काफी सही। उसके बाद डे 29 पे वो हुआ जिसका मैं काफी देर से इंतजार कर रहा था। मेरे को फटाफट से एक ज़ॉम्बी विलेजर मिला, तो मैंने उसको बोट में फंसाया, फटाफट से पोशंस बनाए एंड काफी आसानी से मैंने उसको क्योर पे लगा दिया। एंड लिटरली काफी टाइम लगाता है ये क्योर होने में, तो मैंने उसको रख दिया थोड़ी देर के लिए। एंड जब ये क्योर हो गया तो मैंने इसके लिए एक प्लेटफॉर्म सा बनाया, मतलब एक जगह से बनाई एंड कोशिश करी कि भाई ये फटाफट से मेंडिंग दे दे, क्योंकि मेरी पिकैक्स है वो टूटने वाली है बहुत जल्दी और मैं नहीं चाहता टूट जाए डायमंड की पिकैक्स, इसलिए मैंने फटाफट से कोशिश करी। उसके बाद डे थर्टी वन में मैंने एक ब्रिज को थोड़ा बढ़िया बनाने की कोशिश करी एंड भाई स्पॉइलर अलर्ट बहुत ज्यादा गंदा बन रहा था। उसके बाद बाकी के दिन मैं गया एंड वहां पे मैंने गोल्ड ट्रेड किया ताकि मेरे को लेदर और मिल जाए एंड मैं इंचेंटमेंट टेबल के आसपास अपने कवर कर सकूं मुझे। उसके बाद डे थर्टी टू में मैंने फटाफट से कोशिश करी कि मेंडिंग दे दे, थोड़ा सा इसका एरिया बढ़ा दिया एंड अभी फटाफट जॉब ले रहा था पहले के मुकाबले, तो मैंने सोचा कि अब ही दे दे काश, और मैंने फटाफट से ऐसे किया एंड मेरे को इसने मेंडिंग दे दी एंड भाई काफी ज्यादा खुश हो गया था मैं, क्योंकि मेरे को लग रहा था ये आखिरी विलेजर मिलेगा मुझे एंड मैंने फटाफट उससे मेंडिंग ले ली। भाई बहुत ज्यादा एपिक मोमेंट था, मजा ही आ गया। मतलब मैंने उसको पिकैक्स वगैरह पे लगा लिया एंड काफी सही। डे थर्टी थ्री में मैंने फटाफट से अपनी पिकैक्स पे लगा के उसको एंड अपनी पिकैक्स को हील करने के लिए बेसिकली जितनी भी एक्सपी देने वाली चीजें उनको माइन करना शुरू कर दिया, क्योंकि मेरे को अपनी पिकैक्स सही करनी थी। उसके बाद डे थर्टी फोर पे जब मेरा इंचेंटमेंट सेटअप सही हो गया था तो मैंने उसको इंचेंट करने के लिए आ रहा था, लेकिन मैंने देखा कि मेरे सिर्फ ट्वेंटी सिक्स लेवल तक इंचेंट हो रही थी, थर्टी तक नहीं हो रही थी। मेरे को रीजन नहीं पता, अभी तक नहीं पता किस लिए हो रहा था। लिटरली पंद्रह बुक शेल्फ है, लेकिन तभी भी ट्वेंटी सिक्स की दिखा रहा था, लेकिन मैंने सोचा कि चलो ट्वेंटी सिक्स की कर लेते हैं, ठीक सी इंचेंटमेंट थी, पावर थ्री मतलब डिसेंट इंचेंटमेंट थी, तो मैंने सोचा कि लगा लेते हैं। उसके बाद डे थर्टी फोर में मैंने बाकी और एक्सपी कलेक्ट करने की कोशिश करी एंड मैंने देखा भाई मॉब फार्म आखिरकार अच्छा काम कर रहा है। डे थर्टी फाइव और थर्टी सिक्स में काफी सीरियस हो गया था लिटरली एंडर ड्रैगन को मारने को लेके एंड मैं भाई फटाफट से फोर्ट्रेस की तरफ आ गया क्योंकि मुझे ब्लेज रॉड चाहिए थी मैं उसको मारने के लिए ऑब्वियसली। तो फटाफट मैं फोर्ट्रेस में आया, लेकिन यहाँ पे कोई भी ब्लेज मेरे को मिले ही नहीं, तो मैं लिटरली ढूंढता रहा ढूंढता रहा एंड काफी देर ढूंढने के बाद छत पे जाके मुझे पता चला कि सारे ब्लेज वहां छुपे हुए थे। तो एक एक करके मैंने उनको मारा एंड काफी ज्यादा सेटिस्फाइंग थी, तुम देख सकते हो यार वीडियो, मतलब आहा हा मजा आता है मार के। तो ब्लेज रॉड लेने के बाद एक और काम बचता है, वो हमारा एंडर पर्ल को लेना। तो फटाफट से मैंने एंडरमैन को मारा, काफी सारे एंडरमैन को मारा बोट में बिठा बिठा के, क्योंकि काफी आसान हो जाता है ऐसे करके एंड एक साथ दो दो को भी मारा तो काफी सही था। लिटरली पांच मिले सिर्फ हमको एंडर पर्ल, पर कोई बात नहीं। उसके बाद हमने सोचा कि बाकी एंडर पर्ल लेने के लिए क्या किया जाए एंड मेरे पास थोड़ा बहुत गोल्ड पड़ा था, तो मैंने सोचा कि इनको बेच के एंडर पर्ल लेने की कोशिश करते हैं एंड वी वर सक्सेसफुल. हमने पिगलेंस को बहुत सारे को इकट्ठा किया, उनको गोल्ड बेचा एंड उन्होंने हमको मन चाहे एंडर पर्ल दे दिए। उसके बाद डे थर्टी नाइन में मैंने सोचा कि एक चेस्ट बना लेते हैं जिसमें सारा सामान रख लेंगे। उसके बाद मैंने पोशन ब्रू करे सारे जो जो मेरे को जरूरत है एंडर फाइट के लिए। तो फटाफट से मैंने उन सबको एक जगह प्लेस किया, साथ ही साथ मैंने बहुत सारी गाजर ले ली क्योंकि मेरे को खाने की बहुत ज्यादा रिक्वायरमेंट पड़ेगी फाइट के टाइम। उसके बाद एंड ऑफ द डे मेरी इन्वेंट्री ऐसी दिख रही थी कुछ, मेरी सारी प्रिपरेशन हो रही थी, जिन लोगों को देखना है कैसे ब-, मारते हैं तो ये सब चीजें चाहिए होती तुमको, तो मैंने ये किया एंड आई ऑफ एंडर बना के फटाफट से मैं तैयार था एंडर ड्रैगन को मारने के लिए। तो डे फोर्टी में स्ट्रॉन्ग होल्ड के पास पहुंचा एंड मैं बहुत ज्यादा कॉन्फिडेंट था कि मैं उसको आराम से मार दूंगा। तो फटाफट से मैंने अपनी आई ऑफ एंडर ली सारी एंड उसको फिल करना शुरू कर दिया। तो एंडर ड्रैगन को मारना इतना कुछ हार्ड होता नहीं लिटरली, अगर तुम एक बार मार चुके हो तो बार बार मार सकते हो, ऐसी कोई दिक्कत नहीं होती। बहुत आसान तरीका होता है, मतलब तुमको बेसिक बेसिक पता तो मार सकते हो। फटाफट से मैं एक टावर तोड़ा, मतलब हर सीरीज की तरह जैसे मैं मारता हूँ, एंड उसके ऊपर चढ़ के मैंने बाकी पे स्नाइप किया। तो फटाफट से स्नाइप किया, पोशन मैंने पी रखे थे, तो काफी आसान काम रहा। मैंने फटाफट से करके एक एक करके सारे जो एंड क्रिस्टल थे तोड़े एंड उसके बाद बीच में जब ड्रैगन आया तो उसको मैंने फटाफट से अपनी तलवार से मारा उसके बाद जब उसकी हेल्थ थोड़ी सी बची थी तो मैंने फटाफट उससे ऊपर से ही एरो से मारा and the dragon was over. तो भाई एट्थ टाइम मैंने एक एंडर ड्रैगन मारा है। तो भाई तालियाँ हो जाए, ओपन द चैट हो जाए एंड भाई बस और तो कुछ नहीं। ड्रैगन को मारने के बाद अच्छी खासी एक्सपी मिल जाती है, तो मैंने सोचा कि जो अपना आर्मर है उस पर दोबारा से इंचैंटमेंट कर लेते हैं एंड ठीक ठाक से इंचैंटमेंट मिल भी गई थी, तो मैंने कहा चलो ठीक है कर ही लेते हैं। तो डे 42 में मैंने सोचा कि जो अपना विलेजर है, मतलब एक लौता जो विलेजर है, उसके लिए मैं एक घर सा बना लेता हूँ तो ताकि वो थोड़ा सेफ सा महसूस करे। तो मैंने फटाफट से कॉबलस्टोन की स्लैब्स ली क्योंकि मतलब आसानी से काम हो जाएगा एंड उसके थ्रू मैंने एक सर्कल सा एरिया पूरा ऐसे कवर किया कॉबलस्टोन के स्लैब से एंड उसके बाद बसॉल्ट का यूज करके उसका हमने घर बनाया। लिटरली बसॉल्ट मेरे पास बहुत सारा पड़ा था तो मैंने सोचा कि इसी को इस्तेमाल कर लेते हैं एंड भाई ठीक ठाक सा लग रहा था। उसके बाद से फटाफट से मैंने फेंस डोर बना दिए, लगा दिए ताकि ये बाहर ना निकले हम मेरी मर्जी के बिना। एंड उसके बाद मैंने इसको इसके घर में फ्री छोड़ दिया ताकि ये आसपास घूम सके एंड इसको काफी जगह मिल जाए। उसके बाद डे 43 के एंड में मेरे को एक और ज़ॉम्बी विलेजर मिला। तो भाई साहब मतलब ये सीरीज बहुत ऊपर जाने वाली है, मिल गया काम हो जाएगा पूरा। तो गाइस इसके बाद से अब जो 44 से 49 का डे है मैंने उसको एक साथ कंबाइन कर दिया है क्योंकि इसमें मतलब छोटा-छोटा काम हुआ था लेकिन बहुत दिन तक हुआ था। तो सबसे पहले तो फटाफट से जो मैंने विलेजर को क्योर किया था उसको मैं फटाफट से अपने घर ले गया था एंड उसके बाद भाई जो माइनशाफ्ट है उससे मेरे को वूल के लिए बहुत सारे वेब लेने थे तो मैं उसके लिए गया एंड बहुत सारे वेब कलेक्ट करके मैंने वूल्स के बेड बना दिए। उसके बाद मैंने फटाफट से ट्री के लिए एक अच्छी से जगह बनानी शुरू करी क्योंकि लिटरली वहां पे बहुत कम ट्री उग पा रहे थे। तो मैंने एक टेक्निक लगाई कि तीन-तीन का गैप छोड़ के मैं एक डर्ट ब्लॉक लगाऊंगा एंड भाई क्या सही आइडिया था। उसके बाद भाई जो मेरा विलेजर का चेम्बर था जिसमें दो हो गए थे विलेजर, अब उसकी छत बनानी शुरू करी ताकि वो मर ना जाए किसी की तरीके से। उसके बाद पता नहीं कहाँ से बहुत सारे ज़ॉम्बी रात को आ गए एंड भाई मुझे एक एक करके उनको मारना पड़ा। लिटरली पता नहीं कहाँ से स्पॉन हुए क्योंकि हर जगह तो मैंने टॉर्च लगा रखी है, पर फिर भी कोई बात नहीं, हमने उसको मार दिया। तो भाई दिस इज इट, ये है हमारा एपिसोड का final day and I know कि इस वाले एपिसोड में थोड़ी बहुत गड़बड़ हुई है एंड इस वाले एपिसोड की जो बेसिकली रिकॉर्डिंग्स थी वो बहुत ज्यादा फॉल्ट में थी, तो उसकी वजह से बहुत ज्यादा प्रॉब्लम्स आई थी। लेकिन मैं जैसे तैसे इस पूरी वीडियो को एक साथ जोड़ा है एंड आई होप कि तुम लोगों को पसंद आई है वीडियो। अगर तुम लोगों को पसंद आई है वीडियो तो प्लीज लाइक शेयर और सब्सक्राइब करना मत भूलना। I am requesting you तो प्लीज सब्सक्राइब अगर तुम लोगों को वीडियो पसंद आई है, अगर तुमने लास्ट तक देखी तो प्लीज सब्सक्राइब करना। इस साल के एंड तक का हमारा गोल है कि हम 10,000 सब्सक्राइबर पूरे कर लें, तो लेट्स सी कि हो पाते हैं नहीं। बाकी अगर तुम लोग को वीडियो पसंद आई हो तो प्लीज लाइक कर देना। See you guys in the next one.